प्यारे विद्यार्थियों, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर। ठीक, आज 10 जनवरी हो गई है और मैंने इससे पहले एक महत्वपूर्ण वीडियो दिया था। आप पढ़ाई के दौरान कैसे आप नींद से निजात पाएँ और कैसे आलस्य को भगाएँ। ठीक है, मैंने वहाँ पर डिटर्मिनेशन की बात की थी। ठीक है, लेकिन इस वीडियो में मैं उन ट्रिक्स को बताऊंगी, उन चीज़ों को बताऊंगी जिससे पढ़ाई के दौरान आपका आलस्य बिल्कुल भाग जाएगा। नंबर एक, सबसे पहले जहाँ पर आप पढ़ाई करते हैं वहाँ पर किसी भी महापुरुष का या महास्त्री का जिन्होंने उस क्षेत्र में कुछ न कुछ योगदान दिया हो, उसकी हो सके तो उसकी फोटो लगाइएगा। ठीक है, जैसे someone wants to be a famous mathematician, ठीक है, कोई बच्चा जो है, कोई स्टूडेंट अगर फेमस मैथमेटिशियन बनना चाहता है तो शकुंतला देवी की फ़ोटो लगा दी लगा दें या फिर रामानुजम की फ़ोटो लगा दें। ठीक है, अगर हो सके तो आपके क्षेत्र में अवेलेबल हो तो, नहीं तो उन्हों आपने उनके नाम पढ़े होंगे और उन्हीं का अपने आ, उसमें विचार कीजिएगा, अपने माइंड में जो है सोचिएगा कि उन लोगों ने कैसे तरक्की की। ठीक, और सेकंड चीज़, आप जो है कोई भी क्षेत्र सेलेक्ट करते हैं, चाहे आप इंजीनियरिंग का, चाहे मेडिकल का, चाहे अकाउंटेंसी का, चाहे कोई भी क्षेत्र, ठीक है, सेलेक्ट करते हैं तो उससे जुड़ी जानकारी आप ज़रूर लें। ठीक, उस उससे आपको क्या होगा कि अंधेरे में तीर नहीं मारोगे कि हाँ सब पढ़ लें तो मैं भी पढ़ रहा हूँ। नहीं, आप पढ़ाई करते हैं तो किसी न किसी उद्देश्य को लेकर के करते हैं। ठीक है, आपके सामने कोई न कोई उद्देश्य होता है कि मैं भविष्य में ऐसा बनूंगी, मैं भविष्य में टीचर बनूंगी, मैं भविष्य में डॉक्टर बनूंगी, कुछ न कुछ करना तो है ना। अगर आप पढ़ाई का काम नहीं करेंगे तो ज़िंदगी में, ठीक है, आफ्टर थर्टी फाइव ईयर्स आपकी ज़िंदगी में ऐसा मोड़ आएगा कि आपको जो है पैसे की ज़रूरत होती होती है, चाहे वो कोई व्यक्ति सिंगल हो चाहे फैमिली वाला हो। इस चीज़ को आप निश्चित कर लीजिएगा, इस चीज़ को आप सोच लीजिएगा, अपने माइंड में बैठा लीजिएगा। दूसरी चीज़, अगर आप पढ़ाई के लिए, जैसे बोर्ड के एग्ज़ाम की बात मैंने पिछले वीडियो में की थी, बोर्ड का एग्ज़ाम अभी बहुत दूर है, इससे पहले आपके होम स्टूडेंट्स के जो होम बोर्ड है उसके पेपर्स हो जाएंगे, जैसे छोटे बच्चों के पेपर्स हो जाएंगे और एट्थ के पेपर्स हो जाएंगे, नाइन्थ के पेपर्स हो जाएंगे, एक्सेप्ट टू टेंथ और ट्वेल्थ। ठीक।
अब जो है इन बच्चों ने क्या करना है, उससे उनसे पहले तैयारी कर लेनी है। आप तैयारी कैसे करें, ठीक है, सबसे पहले आप पढ़ाई के दौरान बिल्कुल एक्टिव रहें और आप कंसंट्रेट करें अपने ही सब्जेक्ट पर। आप चाहे हिंदी पढ़ रहे हैं तो हिंदी में संदर्भ कैसे लिखा जाता है, अर्थ कैसे लिखा जाता है, उसकी व्याख्या कैसे लिखी जाती है, क्या संदर्भ और प्रसंग में कोई अंतर है, आप अपने माइंड को स्टॉर्म कीजिएगा, ठीक है। ऐसे नहीं बैठे रहिएगा कि हाँ सब लिखते हैं मैं भी लिखता हूँ। आप में कुछ न कुछ, हर व्यक्ति में कुछ न कुछ विभिन्नता होती है, उस विभिन्नता को आप उजागर करिए, ठीक। और दूसरी चीज़ मैं आपको समझाऊं, अगर आप स्टूडेंट लाइफ में, ठीक है, सुबह उठना बहुत ज़रूरी है। आप सुबह उठने की कोशिश कीजिएगा और अगर आप सुबह के सात बजे भी पढ़ाई में बैठते हैं, सात बजे से दस बजे तक आप पढ़ाई कीजिएगा, ठीक। आजकल वैकेशंस भी हैं, वैसे भी कोरोना की वजह से स्कूल्स बंद हैं। आपको जो स्कूल में दिया जाता है, जो बुकिस स्कूल में दिया जाता है, प्रैक्टिकल तो हो नहीं पा रहे हैं। छोटे बच्चों के भी एट्थ नाइन्थ वालों को कोई लैब उनको इस बीच जो है जाने का मौका नहीं मिल रहा है, तो आप, आपको जो स्कूल में पढ़ाया जाता है वही पढ़ाया जा रहा है, तो आप उसके ध्यान दीजिएगा और आ, उसके नोट्स बनाइएगा। जो भी टीचर आपको पढ़ा रही हैं उसके नोट्स बनाइएगा। अगर आप बड़े बच्चे हैं, ठीक है, बड़े स्टूडेंट हैं, फिर या कॉम्पिटिटिव एग्जाम के कैंडिडेट हैं, तो आप पढ़ाई के दौरान क्या कीजिएगा, आपका बिल्कुल कॉन्सेंट्रेट हो जाएंगे आप पढ़ाई में, ठीक है, मेरी स्ट्रिक्स से, ठीक। सबसे पहले आप कभी काढ़े का यूज करते हैं, कभी तुलसी पानी का यूज करते हैं, ठीक है। अगर हो सके तो आंवला के काढ़े का अवश्य उपयोग कीजिएगा, ठीक। अगर आप जो है दिन में भी नहीं खा इसको पीते हैं तो आप थर्मस में रख लीजिएगा और जब पढ़ाई के दौरान ब्रेक लेते हैं, ठीक, आधे घंटे का ब्रेक लेते हैं, उसमें एक दो घूंट इसको पीजिएगा। अगर आपके वहाँ ये चीज़ें अवेलेबल नहीं हैं, वैसे अगर आप तुलसी लगाते हैं तो बहुत सारे वो एक ही साल में आपको इतना तुलसी का पौधा इतना ग्रो हो जाता है कि आप डेली उसकी दो दो तीन तीन पत्ती पत्तियाँ जो है अपने काढ़े में डाल सकते हैं। इससे क्या होता है कि हमारी तुलसी जो है मेडिसिनल प्लांट है और आंवला मेडिसिनल प्लांट है और इससे जो है हमारा कंसंट्रेशन की पावर बढ़ती है यहाँ पर, ठीक है। मैं भी अक्सर यूज करती हूँ इसको। मेरी शुरुआत जो है तुलसी के काढ़े से ही होती है। आज भी मैं सुबह वीडियो बना रही हूँ तो ये काढ़ा मैंने अपने लिए बनाया है, इसमें गुड़ पड़ा हुआ है इसलिए इसका कलर ऐसा दिख रहा है, ठीक है। अगर आपके पास ये चीज़ें उपलब्ध नहीं हैं, ठीक है, आपका जो है आप कहीं किसी किसी इस एरिया में रहते हैं कि आपके पास ना तो तुलसी का पौधा है एट प्रेजेंट, ठीक है, ना आपके पास आंवला है, कुछ भी नहीं है, आपके घर में सादा पानी होता होगा, उसको गर्म कर लीजिएगा, ठीक है।
एक बार उठिएगा और किचन में जाइएगा, गरम कीजिएगा। इस गरम पानी का आप एक एक घंटे में दो दो चार चार घूंट पीते रहिएगा, आप तरोताज़ा हो जाएँगे एकदम, ठीक। ये मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ। तीसरी चीज़, अगर आपके घर में थोड़ा सा आप जो है, हालाँकि इस पीरियड में कोई ऐसा परिवार नहीं होता, लगभग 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 कोई एक्सेप्शनल मतलब एट्टी फाइव परसेंट फैमिलीज ये हैं कि ये चीज़ें अफोर्ड कर सकती हैं अब हमारे देश में तो, ठीक है। फिर भी कई कंडीशंस ऐसी होती हैं कि जैसे कभी-कभी ऐसे हो जाते हैं, जैसे कोई फ्लोट का एरिया हो, कहीं बाढ़ का एरिया हो, वहाँ पर ये चीज़ें उपलब्ध नहीं हो जाती। आप ये थर्मस को हर हमेशा अपने पास रखिएगा, चाहे इसकी क्वालिटी कोई भी हो, थर्मस होना चाहिए आपके पास। आप बार-बार नहीं उठना चाहते हैं तो इस थर्मस में आप गर्म पानी रख लीजिएगा। अगर आप कॉफ़ी वगैरह कोई भी चीज़ अफोर्ड कर सकते हैं, कॉफ़ी चाय ये रख लीजिएगा इसमें। लेकिन आप जब चार घंटे की पढ़ाई के लिए बैठते हैं तो इन चीज़ों का आधे आधे घंटे में दो दो घूंट भी आप उपयोग करते हैं तो एक तो आपको ये रहता है कि हाँ मैंने अभी इस चीज़ को पीना है, ठीक है, इसकी वजह से आपको नींद नहीं आती। दूसरी चीज़, आप फ्रेश इसलिए रहते हैं कि जो मैंने आंवला बताया, जो तुलसी पानी बत-, बताया, या फिर काली मिर्च, अजवाइन, कुछ भी है आपके घर में जो हमारी, हमारे जो है, आ, आयुर्वेदिक चीज़ें हैं, ये सब, ये सब आयुर्वेदिक हैं या होम्योपैथिक चीज़ें हैं, जिस, जिसका हमारे घर में जो है, आ, वो हमारे प्रधानमंत्री जी कहते हैं ना, आ, Modi ji, vocal for local, हमें इसी चीज़ों का उपयोग करना है। ये चीज़ें हमारे लिए रामबाण हैं, ये समझ लीजिएगा आप। देखिए, एक अंग्रेजी में केक बनता है, कहते हैं कि ये तो प्लम केक है। अरे प्लम क्या है भैया, हम तो प्लम को खाते ही नहीं थे, पता है हमारे घर में इतने प्लम होते थे, इतने प्लम होते थे, हम उसकी वैल्यू ही नहीं जानते थे। थोड़ा थोड़ा पके पके जो काले काले बहुत काले हो जाते थे, माँ बाप की रिक्वेस्ट करने पर उसको खा लेते थे, ठीक है। अब जो है जब, जब ये चीज़ें, ये पूरा एक्सप्लोर हुआ तो वो प्लम केक को ऐसे खाते हैं कि ये जो है कोई अमृत है, ठीक है। ऐसे पीच केक कहते हैं, ठीक है, प्लम केक। अगर हम उसको पुलम केक कहें तो वो जो है उसकी वैल्यू नहीं है, ठीक है। आड़ू केक कहें तो उसकी वैल्यू नहीं है, अगर वो पीच केक बन जाता है तो उसकी बहुत वैल्यू बढ़ जाती है, ठीक है। लेकिन इन चीज़ों से हमें बच करके रहना चाहिए। प्यारे विद्यार्थियों, ये, अ, सारी ट्रिक्स जो मैंने बताई हैं आपको आलस्य भगाने की और नींद से निजात पाने की, लेकिन याद रखिए हमारे शरीर के लिए, हमारे जो पूरा सिस्टम है उसको चलाने के लिए, शरीर क्या है, it is a normal machinery, इसको चलाने के लिए नींद बहुत आवश्यक है। सबसे पहले आप छः घंटे की नींद लीजिएगा कम से कम, फुल रेस्ट कीजिएगा। उसके बाद भी अगर आप छः सात घंटे जब आप सो जाते हैं, फिर भी आपको आलस से परेशान करता है, क्योंकि वो हमको घेरे रहता है, हमको उठने नहीं देता है। बेड से जो है, हम बेड में बैठे रहना अच्छा उचित समझते हैं, आलस से घेरे रहता है। Then you fight will with किसके साथ? लेजीनेस के साथ, ठीक है। फिर तो लेजीनेस को फाइट कीजिएगा और फेंक दीजिएगा अपने शरीर से बाहर। तो प्यारे विद्यार्थियों, आप जो है तुलसी का काढ़ा पीजिएगा, उसमें हल्का सा गुड़ मिला लीजिएगा और ये बहुत सिंपल है, आप मम्मा पापा पे डिपेंड नहीं लगेगा। मम्मा तुलसी का काढ़ा बना दो, मैम का वीडियो आया है, तुलसी का काढ़ा बना दो, आंवले का काढ़ा बना दो, नहीं, खुद उठिएगा। अगर कुछ ही नहीं है तो गर्म पानी, बीच बीच में गर्म पानी पीजिएगा, फिर भी पढ़ाई कीजिएगा, नॉलेज गेन कीजिएगा, जो आपको एक दिन सबसे बड़ी मित्र आपकी आपकी खुद की नॉलेज होती है, इसी से आपकी पहचान होती है। प्यारे विद्यार्थियों, एक बात और मैं क्लियर करना चाहती हूँ कि हमारी पढ़ाई के दौरान जो ये घड़ी है, इसकी निडल्स का बहुत महत्वपूर्ण योगदान होता है, ठीक है। अगर आपको आपको कैसे ही जो है आलस दूर नहीं जा रहा है, तो एक ट्रिक आपको और बताऊं मैं, जो मैंने सारी ट्रिक्स बताई हुई हैं, इसके अलावा आप इसका योगदान समझिएगा, ठीक है। जैसे आप इसमें अलार्म लगा सकते हैं, ठीक। और दूसरी चीज़, आजकल जो आपके मोबाइल फ़ोन से हैं या घड़ियां हैं, वो बार-बार क्या देती हैं, रिमाइंडर देती हैं, ठीक है। आप रिमाइंडर फिट कर लीजिएगा उसमें। आप रिमाइंडर फिट किसी उद्देश्य को लेकर के कीजिएगा। जैसे आपने जो है हिंदी का फर्स्ट चैप्टर करना है एट ओ क्लॉक पर, ठीक है, तो एट ओ क्लॉक पर रिमाइंडर रख लीजिएगा और आपको वो रिमाइंडर ये याद दिलाएगा कि अब हिंदी सब्जेक्ट शुरू होने का टाइम आ गया है। आप जो है अगर सिक्स ओ क्लॉक से आप एट ओ क्लॉक तक मैथ की प्रैक्टिस कर रहे हैं तो तुरंत एट ओ क्लॉक पर मैथ को बंद कर दीजिएगा और हिंदी शुरू कर दीजिएगा, ठीक है। इससे क्या होता है, सब्जेक्टों का जो सामंजस्य होता है वो बना रहता है और आप जो है आप हर सब्जेक्ट को उतना ही वेटेज देते हैं, जैसे आप हिंदी को भी उतना ही वेटेज देंगे जितना आ, कि मैथ या फिजिक्स या केमिस्ट्री को, क्योंकि आपकी परसेंटेज में हिंदी का और एसएसटी का भी उतना ही महत्व है जितना साइंस और इंग्लिश का। इस बात को ध्यान रखिएगा। प्यारे विद्यार्थियों, अब आपसे लाइव जुड़ने का टाइम आ गया है और मैं आ, कल मंडे को आ, हो सके तो क्योंकि टेंटेटिव रहता है दूसरे दिन काम कहीं आ, मुझे इधर उधर जो है इम्पोर्टेंट काम ना आ पड़ा हो तो मैं ज़रूर तीन बजे आप सबसे लाइव मुलाकात होगी और मैं डिस्कस करूँगी एक महत्वपूर्ण फीचर हमारे बॉडी के महत्वपूर्ण फीचर पर जो पढ़ाई के दौरान हमको डिस्ट्रैक्ट करता है। आप मेरा वीडियो देखने के बाद कभी पढ़ाई के दौरान डिस्ट्रैक्ट नहीं होंगे। डिस्टर्ब की बात छोड़िए, डिस्ट्रैक्ट नहीं होंगे, मतलब भटकेंगे नहीं। और अपना ध्यान दीजिएगा, स्वस्थ रहिएगा सबसे पहले तो, फिर खूब मेहनत कीजिएगा और सफल होइएगा। जय हिंद, जय भारत।